नमस्कार दोस्तों, मैं इंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है एंड काइंड ऑफ दोस्तों ये ब्रेकिंग न्यूज है, क्योंकि इससे रिगार्डिंग मेरे पास कल शाम से मैसेजेस आ रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स के मेल्स भी आ रहे हैं एंड साथ ही साथ लिंक्डइन पर भी मैसेजेस आ रहे हैं। क्या सर एसेंचर की सेकंड फेज हायरिंग होगी या फिर वो डिले हो चुकी है, और सर एसेंचर रिजल्ट भेज रहा है या फिर रिजल्ट को होल्ड पर रख रहा है, क्या वो एक रिजेक्शन मेल है? तो दोस्तों इन सभी क्वेरीज के डाउट्स मैं आपको इस वीडियो में सॉल्व करने वाला हूं। साथ ही साथ मेक श्योर वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि क्योंकि ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स पर पहुंचनी चाहिए एंड कमेंट कर कर बताइए अगर आपका इस वीडियो को देखने के बाद भी अगर और भी कोई डाउट होता है। तो दोस्तों पहले हम दो मेल्स डिस्कस करने वाले हैं जो कि एसेंचर भेज रहा है। एक मेल वो है जब आप एसेंचर में अप्लाई कर रहे हो, दूसरा वो है जिन्होंने जिन्होंने अप्रैल में इंटरव्यू दिया था उसके रिगार्डिंग है। तो दोस्तों पहले मेल की बात करता हूं तो communication on your candidature. Dear candidate, thank you for your interest in pursuing a career at Accenture. At the moment, we do not have roles that match your skill and expertise, and we will keep your candidature on hold. We hope to get back to you as we get suitable new positions in the future. In the future, we would encourage you to visit our social media channels and stay connected. तो दोस्तों जब भी भी कम, कोई भी कंपनी आपको होल्ड पे बोलती है ना, तो ये समझ लीजिए ये काइंड ऑफ रिजेक्शन है, प्रॉपर रिजेक्शन नहीं है, बट हाँ इसमें साल, दो साल, पांच साल, छह साल लग सकते हैं, क्योंकि वो लोग आपको बिजनेस रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग ही अप्रोच करने वाले हैं। सेकंड मेल है दोस्तों, dear candidates, hope you are well, this is a regarding your application, hope we hope we did hope we did not keep you waiting for long. हा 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 यार इतना सारा तो वेट करवा लिया, उसके बाद बोल रहे हैं कि हमने आपको वेट नहीं करवाया। As this time we have an overwhelming number of applicants which delayed processing of of your application. यार पहले सोचो, इस बार जो हायरिंग हुई है वो बाईस से ट्वेंटी नाइनटीन बैच, मींस लगातार फोर बैचेस की हायरिंग हुई है। अगर मैं बोलूं हर एक बैच में भी पाँच सौ मिनिमम अप्लाई किया होगा तो यार टू थाउजेंड स्टूडेंट्स तो ऐसे ही हो गए। और टू और, और मैं बात और मैं बोलता हूँ फ्रेशर जो बाईस बैच है उसमें तो शायद अकेले ही कम से कम पचास हजार बच्चों ने अप्लाई किया होगा। Though your candidature is highly impressive, we do not have any benefiting roles for you and hence we are unable to take your candidature ahead at this point on time. We may reach uh, we may reach out to you soon again. Thank you for your continued interest in pursuing a career at Accenture. तो मैं आप सभी को एक बात बता देता हूं यार, बाईस बैच प्लीज अभी थोड़ा सा वेट कीजिए। एसेंचर की हायरिंग का फॉर्म अभी भी एक्टिव है, बट उसमें अभी अप्लाई मत कीजिएगा, क्योंकि एसेंचर हायरिंग कर रही थी ए एस ई रोल के लिए, जिन्होंने मींस जिसमें उन्होंने maximum students nineteen, twenty, twenty one batch के लिए ले लिया, और उनको यार इसलिए भी ले लिया क्योंकि उनके पास डिग्री भी थी, मींस उनकी जो ज्वाइनिंग थी वो काफ़ी जल्दी हो गई। बट आप लोगों के साथ क्या था, एसेंचर को आपकी ज्वाइनिंग का वेट करना पड़ता, मींस काफ़ी चीज़ें आपकी ग्रेजुएशन डिग्री का वेट करना होता, काफ़ी चीज़ें हो जाती जिसके जिसकी वजह से रीजंस जिसकी वजह से मीन्स मैं समझता हूँ प्रोसेस डिले हो जाता। तो अब आप सभी का डाउट है कि सर एसेंचर में सिलेक्शन कैसे होगा, एसेंचर तो हमारी एक ड्रीम कंपनी थी। तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि मैं वो भी डिस्कस करने वाला हूं। बट दोस्तों इन सब के अलावा यार आप देखो एसेंचर में अप्लाई करते हो, विप्रो में करते हो, टी सी एस में करते हो, अमेजॉन में करते हो, माइक्रोसॉफ्ट में करते हो, वहां हमेशा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एक बहुत ही बड़ा इशू रहता है। और कभी कभी हम लाइफ में अगर गैप ले लेते हैं या फिर ब्रेक होता है तो उसकी वजह से भी काफी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो मैं आपको काफी बार बता चुका हूँ री लेवल के बारे में, तो इस बार भी आप री लेवल का टेस्ट दे सकते हो बिल्कुल फ्री में। और दोस्तों अगर आप उस टेस्ट को क्लियर करते हो तो दोस्तों काफी सारी कंपनीज आपको डायरेक्टली अप्रोच करने वाली है इंटरव्यू के लिए। और दोस्तों यहाँ पैकेज भी आपका ten, twenty, twenty five L P A बड़ी आसान तरीके से लग सकता है। कोई भी परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं है, कोई भी डिग्री क्राइटेरिया दोस्तों यहाँ नहीं होने वाला। relevel select जो कि दोस्तों एक बार फिर से हो रहा है, फर्स्ट टाइम हुआ था जिसमें दोस्तों काफी सारे स्टूडेंट्स हमारे चैनल से प्लेस हुए थे। तो दोस्तों सेकंड बार हो रहा है फिफ्टीन से नाइनटीन जून को। दोस्तों आप कोई भी स्लॉट बुक कर सकते हो, कोई भी टेस्ट कोई भी कैटेगरी में आप अटेंड कर सकते हो। सिंपली आपको इनका टेस्ट देना है, टेस्ट को क्लियर करना है और दोस्तों टॉप कंपनीज में दोस्तों आपका इंटरव्यू होने वाला है। दोस्तों मैं आपको एक स्टूडेंट का एग्जांपल दे देता हूं जिनका नाम है हर्षित अग्रवाल। तो दोस्तों हर्षित अग्रवाल का प्लेसमेंट हो चुका है ब्लू स्टैक कंपनी में। बट हुआ कैसे है दोस्तों, पहले सॉफ्टवेयर इंजीनियर थे, वर्क फ्रॉम होम में दोस्तों एक काम कर रहे थे जबकि पैंडेमिक सिचुएशन थी। पैंडेमिक के बाद दोस्तों इन्होंने थोड़ा सा गैप ले लिया। इस गैप की वजह से दोस्तों गैप के बाद इन्होंने सोचा कि यार दोबारा से मैं जॉब कंटिन्यू करना चाहूंगा, बट जॉब लगना इनके लिए बहुत ही मुश्किल हो गया। कंपनीज ने बोल दिया कि हमें गैप वाले स्टूडेंट्स की नीड नहीं है। इनको पता चला री लेवल के बारे में, इन्होंने दोस्तों री लेवल के थ्रू एक टेस्ट दिया और दोस्तों मींस बैक एंड डेवलपमेंट का टेस्ट दिया। वहां दोस्तों इन्होंने थाउजेंड में से fifty fifty percent plus score किया और दोस्तों इनका सिलेक्शन हो गया ब्लू स्टैक कंपनी में। तो मेरी भी आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज री लेवल का टेस्ट जरूर दीजिएगा। यार देखो एसेंचर की हायरिंग हुई, इन्फोसिस की हुई, ये तो चलती रहेगी, बट री लेवल में भी अप्लाई करना जरूरी है क्योंकि यहां से आपका प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में प्लेसमेंट हो सकता है। और और मैं समझता हूँ प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में अगर एक बार प्लेसमेंट हो गया तो एक्सपोजर लर्निंग आप सभी को काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है। तो अप्लाई जरूर कीजिएगा, अप्लाई लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि सर एसेंचर में कैसे है, कैसे होना है। तो मैं बोलूँगा आप एसेंचर में अप्लाई करो तो बाद में कीजिएगा, अभी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऑलमोस्ट आफ्टर जुलाई अप्लाई कीजिएगा क्योंकि अभी काफ़ी सारे कैंडिडेट्स जो नाइनटीन है, ट्वेंटी है, ट्वेंटी वन है एंड ऑन कैंपस जिनका सिलेक्शन हुआ है ट्वेंटी टू बैच का, उन सब की ऑनबोर्डिंग होगी जून से जुलाई के बीच में। और मुझे नहीं लगता एसेंचर को अभी और कैंडिडेट्स की ज़रूरत होगी।
एंड जो एसेंचर की नेक्स्ट हायरिंग आएगी उसमें मेनली वो लोग A S E as well as six point five L P A that is software engineer role की भी हायरिंग करेंगे, तो मेक श्योर आप उसके लिए रेडी रहिएगा। बट साथ ही साथ यार एक कंपनी में इतना डिपेंडेंट मत होइएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पर डेली बेसिस पर जॉब अपडेट्स डाल रहा हूँ। इन्फोसिस की एक मास हायरिंग आई है nine point five and six point two five L P A package के लिए, तो मेक श्योर आप इसमें भी जरूर अप्लाई करिएगा। साथ ही साथ री लेवल में भी आप अप्लाई कर सकते हो। देखो यार अपॉर्चुनिटीज बहुत सारी है, सिर्फ एक चीज पर इतना ज्यादा डिपेंडेंट नहीं रहना है जिसकी वजह से आपके मीन्स आपके खुद के करियर में गैप बहुत ज्यादा बढ़ जाए। आपको एक्सपीरियंस की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो इसलिए तो इसलिए कंपनीज में अप्लाई जरूर करती रहिएगा। और अगर कोई भी और डाउट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूं अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।